राम राम भाई सारा भाईयान है आई मैं आपका भाई कमल और स्वागत आपका एक नए फलोग में तो भाईयों सुबह के बजरे साड़े च्छे और ये है चिडिया का गोसला जो कि मैंने रैडिमेट लाग के टाका था अब इसमें चिडिया रहने लग गिये बच्चे मुझ निकाल रहे हैं बाहर खाने के लिए और ये इधर इनकी माता जी बैटी है जो लूड़ गई है कुछ इनके लिए खाना लेने गई है कि देखिए दो दो बच्चे भाईयो और सुबह सुबह ये ऐसे ची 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 करने लग जाते हैं सुबह सुबह अभी जब तक इनकी मा या पिता जी नहीं आते हैं तब तक ये ऐसे ही करेंगे ये देखिए आये हैं अभी इनके लिए कुछ खाना लेके ये देखिए बाई इनकी माता जी लेके आई ये खाना ये देखिए फिर से उड़ी है खिला के खाना कीडे मकोडे ये देखिए ये इनके पिता जी आ गए है खाना लेके ये बच्चा कैसे मुझ निकाल निकाल खाने के लिए देखिए देखिए कैसे मुझ फाड़ रहा है रेक लादे भाई इसको नहीं जला रहा है तो भाईयों सुबह सुबह जो ये चिडियाओं की आवाज होती है बड़ी प्यारी लगती है सुनने में हमारे यहां तो सुबह सुबह रोज ऐसे ही रहता है उतने पहले ही चींची की आवाज आने लग जाती है और यह लगती भी बड़ी अच्छी है भाईयों पीछे जो आप देख रहे है यह है रहेजा की बिल्डिंग मैंने अपने पहले वीडियो में बताई थी तो देखे बिल्डिंग कुछ इस तरह ही दिखती है अभी यह पूरी कंप्लीट हुई नहीं है काफी टाइम हो गया और अभी और टाइम लगेगा इसमें कं पूरी कंप्लीट होने के बाद और अच्छी लगेगी यह अपने गाउं का रोड और इधर एक यह सटक बन रहे हैं नई तो बाई हो यह है अपना टेली टू जैपपूर हाइवे डाक काड़ वाले काड़ ले जा रहे हैं तुबहे के बज़रे साड़े आठ तो भाई अभी पहुचे है पैटल पुम्पे गलवाते है पाई कमें तेल और सुबहे के नो वज़रे हैं फिलाल अभी तो भाई हो आज आप सभी के प्यार और आशिरवाद से अपने यूटूब चैनल पर पूरे एक सो सस्क्राइबर हो गए हैं तो आश्या है कि आप लोग अपना प्यार इसी तरह बनाए रखे और हमारे चैनल को स्पोर्ट करें और भाई हो एक अपता हुआ अभी यूटूब चैनल बनाए हुए तो सो सस्क्राइबर हुए हैं फिलाल अभी तो यह भी बहुत बड़ी बात है कि सिर्वात में ही सो सस्क्राइबर एक अपते के अंदर भाई धन्यवाद इतना प्यार देने के लिए तो भाई अभी हम आगे हैं अपने जोड में दोफैर हो रही है और मोसम देखिए कितना अच्छा हो रहा है पंचियों की आवाज आ रही है बड़ी अच्छी यह देखिए बिल्कुल बादल चाये खड़े हैं और एकदम हर्याली हर्याली दिख रही है चारों तरफ यह अपना पहाड नजारा देखिए इधर भी बिल्कुल काले बादल चाये हुए हैं और यह नीम का पेड़ इसमें हो रहा है होल इधर एक यह पीपल का पेड़ है बहुत पुराना है और यह बड़ का पेड़ यह भी काफी पुराना है तो हर्याली देखिए भाईयो बड़ा अच्छा मोसम हो रहा है एकदम हवा चल रही है ठंडी ठंडी तो भाईयो यह है रस्ता जोड से आते टाइम का सामने वो रहे जागी बिल्डिंग दिख रही है फिर से बड़ा अच्छा ही नजार आए विल्डिंग का तो भाईयो अभी शाम के बज़रे हैं सवाच्छे और मोसम हो रहा है बढ़िया अभी एक गंटे पहले भाईयो अमारे यहां पर आई थी बारिश तो यह पीछे पानी बढ़ा हुआ भी दिख रहा है तो अभी मोसम एक दम बहुत बढ़िया हो रहा है तो भाईयो देखिए मोसम बादल बिल्कुल चाय हो रहा है उपर बिल्कुल बढ़िया नजारा लग रहा है तो भाई यह अपने भाई बबलू और यह बारिश के बाद लगा रहे हैं नाली के अंदर फूल के पेड़ पहले भाई ने काफी लगा रखे है यह देखिए आए कर रहे हैं भाई आप सबी भाईयों को बोलू भाई तो भाईयों कैसा लगा आप लोगों की आज का वलोग आशा है कि अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेर एंड चैनल को सस्क्राइब जरूर करें अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो जैन्यवाद जैनल